1xbet app download करने के लिए सिंपली आपको अपने ब्राउज़र को ओपन करना है। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है डाउनलोड 1xbet app. Search करने के बाद पहले ही वेबसाइट पर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको डाउनलोड ऐप 1xbet पर क्लिक करना है एंड आपकी ऐप डाउनलोड हो जाएगी। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, log in and registration. Registration पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ये ऑप्शंस आ जाएंगे। आपको यहाँ पर बाई फ़ोन पर क्लिक करना है। बाई फ़ोन पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना। मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपकी, आपकी करेंसी I N R ही रहेगी एंड उसके बाद यहाँ पर आपको प्रोमो कोड डालना है। प्रोमो कोड आपका जो रहेगा वो रहेगा X D one three zero, X D one three zero. इससे आपको हंड्रेड परसेंट डिपॉजिट बोनस मिल जाएगा। साथ में ही जो स्पोर्ट्स बोनस रहेगा थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ तक मिल जाएगा। एंड साथ में आपको टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करना है। उसके बाद ग्रीन टिक पर नीचे क्लिक करना है। I am not a robot आ जाएगा। I am not a robot पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर बाइसिकल्स, लाइक मैं बाइसिकल्स चूज़ करता हूँ, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। उसके बाद वेरीफाई कर देता हूँ। वेरीफाई करने के बाद मेरा वेरिफिकेशन हो जाएगा। उसके बाद मेरे नंबर पर ओ टी पी आ जाएगा। मैं सेंड कोड करता हूँ। ओ टी पी आने के बाद मैं अपनी I D भी लॉग इन करता हूँ। लॉगिन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। सबसे पहले नीचे आपको यहाँ पर मेन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। एंड यहाँ पर आपको क्या ऊपर डिपॉजिट का ऑप्शन आ रहा होगा, आप देख रहे हैं। डिपॉजिट पर आपको सिंपली क्लिक करना है। डिपॉजिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे डिपॉजिट करने के, जैसे U P I, जी पे, फ़ोन पे, जो भी आपका मेथड रहेगा उस मेथड से आप पेमेंट डिपॉजिट कर सकते हो। लाइक मैं यू पी आई पर क्लिक करता हूँ। यू पी आई पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको डिपॉजिट करना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले ऊपर देखना है, यहाँ पर आपको U P I name and U P I I D आ जाती है। आपको U P I name and U P I I D copy करने के बाद जो भी आपका पेमेंट मेथड रहेगा यू पी आई का, लाइक गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, आप वहाँ पर विपिन चंद्रपाल को कॉपी करके, विपिन की आईडी को कॉपी करके आप वहां पर पेमेंट कर सकते हो। जितना आपने पेमेंट किया होगा, लाइक आपने टेन थाउजेंड रुपीज़ किया होगा, आप यहां पर टेन थाउजेंड रुपीज़ अमाउंट लिखिए। एंड उसके बाद अपनी यहां पर आपको क्या यू पी I I D लिखनी है। उसके बाद U P I I D holder name मतलब आपका नाम, उसके बाद जो भी आपका रेफरेंस आईडी रहेगा, मतलब जो भी आप पेमेंट करेंगे ना उसकी आपकी एक रेफरेंस आईडी होगी, वो यहाँ पर डालनी है। उसके बाद कंफर्म पर क्लिक करना है। उसके बाद आपकी आईडी में पैसे आ जाएंगे। एंड साथ में ही आपका बोनस अमाउंट भी, जैसे कि अगर आपने टेन थाउजेंड किया होगा डिपॉजिट तो टेन थाउजेंड पर आपको ten thousand rupees bonus amount आ जाएगा। I hope कि आपको समझ आया होगा। अगर कोई दिक्कत हुई तो आप कमेंट में मुझे पूछ सकते हो। एंड चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।